हमने समझना पड़ेगा कि आजादी अनु, अनुदान में नहीं मिली है, लाखों लाखों लोगों ने बलिदान दिए हैं, रक्त बहा है, पीढ़ियाँ तबाह हो गई है, तब आजादी मिली। Revolutionaries the other story of how India won its freedom. ये अदर स्टोरी शब्द लिखना पड़ा, यही ये पुस्तक का सार है, क्योंकि एक ही स्टोरी नैरेटिव के अंदर हमारे जनमानस पर हैमर कर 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 इसको प्रस्तापित किया गया है। एक ही दृष्टिकोण जनमानस में शिक्षा के माध्यम से, किंवदंतियों के माध्यम से, इतिहास के लेखन के माध्यम से थोपा गया है। जो दृष्टिकोण थोपा गया है, मैं ऐसा नहीं कहता कि अहिंसक आंदोलन का देश की आजादी में कोई योगदान नहीं है या वो इतिहास का हिस्सा नहीं, वो बहुत मजबूत हिस्सा है और बहुत बड़ा योगदान है अहिंसक आंदोलन का। और कांग्रेस के नेतृत्व में जो मूवमेंट चली, वो मूवमेंट का बहुत बड़ा योगदान है देश की आजादी में, परंतु और किसी का नहीं है, ये नैरेटिव ठीक नहीं है। और मुझे लगता है कि सन्याल जी का ये पुस्तक वो नैरेटिव में बहुत बड़ी दरार डालने का एक अन्य स्वतंत्र विचार को लोगों के सामने रखने का काम करेगा। ये बहुत उपयोगी है कम से कम आने वाली पीढ़ियों के लिए, क्योंकि देश के आजादी का एनालिसिस अगर करते हैं तो ढेर सारे लोगों ने, ढेर सारे विचारों ने, ढेर सारे संगठनों ने और ढेर सारे मार्गों ने भी एक ही गंतव्य स्थान के पर जाने के लिए, एक ही लक्ष्य पर जाने के लिए प्रयास किया था, और वो सबका सामूहिक फल है हमारे देश को आजादी मिलना। इतिहास को बारीकी से पढ़ना और इतिहास का जो संदेश है वो आने वाली पीढ़ियों में सटीक तरीके से देना, ये हर पीढ़ी का दायित्व होता है। और मुझे लगता है कि sanjeev sanyal ने अपने दायित्वों का बहुत अच्छे तरीके से निर्वहन किया है और आने वाली पीढ़ी के लिए एक नए नैरेटिव की शुरुआत हो, एक रचना हो, इसके लिए एक पीठिका तैयार करने का काम sanjeev sanyal ने किया है। मैं संजीव भाई को बहुत बहुत साधुवाद देना चाहता हूं। मित्रों, आजादी का अमृत महोत्सव है, उसका वर्ष है, 75 साल हो गए हमारी आजादी को। मोदी जी ने इस 15 अगस्त को पंच प्राण की बात की है। उसमें से विरासत पर गर्व और गुलामी की निशानियों से मुक्ति, ये दो महत्वपूर्ण पंच प्राण है, पंच प्राणों का हिस्सा है। जिस देश की नई पीढ़ी को और इवन वर्तमान पीढ़ी को अपनी विरासत पर गर्व नहीं होता है, वो कभी भी अपने देश को महान नहीं बना सकते। और गुलामी के काल में प्रस्तापित हुई परंपराएं, मान्यताएं और सोच को जो लेकर चलते हैं, वो शायद राजनीतिक रूप से तो गुलामी से मुक्त हो सकते हैं, परंतु देश की सोच को गुलामी से मुक्त नहीं कर सकते। ये जो मोदी जी ने कहा गुलामी की निशानी से मुक्ति, इसमें सबसे बड़ा अगर कोई क्षेत्र में काम करने का जरूरियात मैं देखता हूं तो हमारे इतिहास को, इतिहास के लेखन और इतिहास के अर्थघटन दोनों को गुलामी की सोच से मुक्ति दिलाने की जरूरत है। ये प्रयास सबसे पहले एक भी शब्द बोले बगैर वीर सावरकर ने किया था। पूरी दुनिया, पूरा देश और अच्छे अच्छे देशभक्त सन सत्तावन की क्रांति को गदर के नाम से जानते थे। पहली बार वीर सावरकर ने पहला स्वतंत्र संग्राम, पहला स्वतंत्र समर अठारह सौ सत्तावन की क्रांति करा। वहीं से नैरेटिव को बदलने की शुरुआत की और आज sanjeev sanyal जी इस कड़ी को आगे बढ़ा रहे हैं। इसका मुझे बहुत बहुत आनंद भी है और एक प्रकार से संतोष भी है कि जो काम बहुत समय पहले शुरू होना चाहिए था, इतने समय के बाद भी अगर शुरू हुआ है तो ये स्वागत योग्य है। इतिहास कई सारी मान्यताओं को जन्म देता है, परंतु इतिहास हार और जीत के आधार पर नहीं लिखा जा सकता।
प्रयासों के भी कई डायमेंशन होते हैं कि कोई विचार, कोई आंदोलन खड़ा हुआ हो सकता है वो अपने गंतव्य स्थान पर न पहुंच पाया हो, सफल न हुआ हो। इसका अर्थ यह नहीं है कि जब कभी भी वो उद्देश्य प्राप्त होगा तब इसका कोई योगदान नहीं है। इतिहास को अगर हार या जीत के दृष्टि से ही लिखते हैं तो हम इतिहास को ठीक से नहीं लिखते। इतिहास को वास्तविकता के आधार पर लिखना चाहिए, प्रयासों के मूल्यांकन के आधार पर लिखना चाहिए और प्रयासों के सभी परिमाण, इसके सभी डायमेंशन का एनालिसिस कर कर, इसका विश्लेषण कर कर लिखना चाहिए। तभी इतिहास अपने आप में परिपूर्ण होता है। और सशस्त्र क्रांति के इतिहास का भी ऐसा ही है। कई इतिहासकार ये प्रयास को विलुप्त करने में लगे, कई लोगों ने उसको कम महत्व दिया, कई लोगों को लगा कि भाई इनका क्या योगदान था आजादी के प्राप्त होने में। उन लोगों को मालूम नहीं है कि जब भगत सिंह जी को फांसी दी गई उस दिन लाहौर से लेकर कन्याकुमारी तक किसी के घर में चूल्हा नहीं जला था। हर बच्चे के मन में एक आग धधकती थी, हर व्यक्ति के मन में कभी न जिसका समन हो सके ऐसी देशभक्ति की ज्वाला जगाने का काम भगत सिंह की शहादत ने दिया। अगर आप भगत सिंह शहीद हो गए और देश आजाद नहीं हुआ इसके आधार पर ही इतिहास लिखते हैं तो ये मूल्यांकन ठीक नहीं। मेरे जैसे कई लोग मानते हैं कि सशस्त्र क्रांति ने जगाई हुई देशभक्ति के ज्वाला के आधार पर ही कांग्रेस का आंदोलन सफल हुआ। मैं मानता हूं और मैं इसको सिद्ध भी कर सकता हूं, आज नहीं करना चाहता, परंतु मैं सिद्ध भी कर सकता हूं कि अगर सशस्त्र क्रांति की समांतर धारा न चली होती तो शायद कई दशक और लग जाते। समग्र देश के अंदर बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय ने सिर्फ वंदे मातरम लिखकर चेतना को जागृत किया था, क्या इसका कोई योगदान नहीं है? समग्र देश के अंदर गदर पार्टी के पूरे प्रयासों ने अनेक जगह पे एक जबरदस्त चेतना की जागृति की थी।
निर्माण भी किया था चेतना, सुसुप्त चेतना को जागृत भी किया और चेतना का निर्माण भी किया। क्या इसका कोई योगदान नहीं है? इतिहास के अंदर उसको इस प्रयासों का जो उचित सम्मान मिलना चाहिए था, दुर्भाग्य से नहीं मिला है। कई सारे लोग जब इतिहास के बारे में बातचीत होती है तब कहते हैं कि इतिहास को तोड़ा गया, मरोड़ा गया। कभी वामपंथियों का नाम आता है, कभी अंग्रेजी मानसिकता वाले इतिहासकारों का नाम आता है, कहीं कांग्रेस को भी कोई लपेटे में लेता है, परंतु मैं अलग दृष्टिकोण से देख, अब हमें कौन रोकता है? मैं आज इस मंच से इतिहास के विद्यार्थियों का और इतिहास को पढ़ाने वाले प्राध्यापकों का आह्वान करना चाहता हूं कि हमारे देश के गौरव को व्याख्यायित करे इस प्रकार से, कोई तोड़ मरोड़ करे बगैर वास्तवदर्शी गौरवमयी इतिहास की रचना अब हो सकती है या नहीं हो सकती। मेहनत कर कर, रिसर्च कर कर हम क्या ऐसे 300 व्यक्तित्व ढूंढ सकते हैं जिन्होंने भारत को महान बनाया? एक गलत अवधारणा इतिहास से सर्जित हुई, जो इतिहास हम लोग पढ़े हैं कि पहला साम्राज्य मुगल साम्राज्य बनने के बाद ही हुआ। ऐसा नहीं। इस देश में कम से कम 30 ऐसे साम्राज्य हैं जिन्होंने 200 साल से ज्यादा राज किया और बहुत अच्छे तरीके से राज किया, वो मुंह जबानी बताया जा सकता है। क्या हमारे इतिहास के विद्यार्थी और प्राध्यापक इस पर रिसर्च कर कर लिख सकते हैं क्या? सन सत्तावन के पहले और सन सत्तावन के बाद कभी भी इस देश के किसी भी कोने ने अंग्रेजों को स्वीकारा नहीं है। एक एक इंच जमीन के लिए उनको संघर्ष करना पड़ा है, लड़ना पड़ा है। ये क्या संघर्ष नहीं है आजादी बरकरार रखने का, आजादी को बचा कर रखने का? इसको क्या इतिहास में स्थान नहीं मिलना चाहिए? ढेर सारे ऐसे लोग थे जिन्होंने सन सत्तावन की क्रांति के लिए कुछ न प्राप्त होने की स्थिति में भी ये लड़ाई लड़ी, और मैं मानता हूं कि सन सत्तावन की लड़ाई ने ही इस देश की जनता के मन में स्वराज के संस्कार शिवाजी महाराज के बाद पहली बार डालने का अगर कोई एक प्रयास ने काम किया तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति ने किया, और वहीं से हमारी आजादी की लड़ाई की भूमिका वहीं से शुरू, इसकी नींव वहीं से डली गई।
चाहे सशस्त्र क्रांति का इतिहास देखो या कांग्रेस का अहिंसक आंदोलन देखो, इसकी नींव ढूंढने जाएंगे तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के अंदर से ही निकलेगी। ये सब चीजों को समाहित करने की जिम्मेदारी, सच्चे ऐतिहासिक तथ्यों को देश की नई पीढ़ी के सामने रखने की जिम्मेदारी सिर्फ सरकार की नहीं हो सकती। मैं मानता हूं इतिहासकारों ने भी इसमें आगे आना चाहिए। और इस पुस्तक की सबसे बड़ी सिद्धि यह है कि आज तक सशस्त्र क्रांति के इतिहास को छुटपुट व्यक्तिगत प्रयास बताया जाता था। ये पुस्तक पढ़ने, पढ़ने के बाद आप सबके मन में स्पष्टता हो जाएगी, ये छुटपुट व्यक्तिगत प्रयास नहीं था, बहुत अच्छे तरीके से एक सोच के आधार पर किया गया सामूहिक प्रयास था, परंतु संख्या कम थी इसलिए छुटपुट दिखाई। क्योंकि सशस्त्र क्रांति करने के लिए कोई भी बड़े से बड़ा दल जाएगा, अंततोगत्वा एक घटना के अंदर ही होगा। और जब घटना का पर्दाफाश होता था तो बाकी सारे लोगों का अदृश्य हो जाना ये रणनीति का हिस्सा था। परंतु बहुत बखूबी से इन्होंने इसको मोतियों को जैसे माला में परोते हैं, इसी तरह से समग्र क्रांति के विचार को एक धागे में मोतियों की तरह पिरोने का काम किया है। दूसरे अध्याय में श्री अरविंद और वीर सावरकर इसके संबंध में लिखा है। ये दोनों ऐसे व्यक्ति है, एक ने सुस्पष्ट रूप से राष्ट्रवाद को जरा भी गालमेल करे बगैर व्याख्यायित करने का काम किया और दूसरे ने राष्ट्रवाद को आध्यात्म के साथ जोड़कर भारत ही विश्वगुरु बन सकता है, इसका विचार की शुरुआत। ये दोनों के बारे में मैंने भी बहुत कुछ पढ़ा है, मगर इन्होंने एक दो ही चैप्टर के अंदर इन दो के बारे में जो जानकारी दी है, बहुत अच्छी जानकारी है। इसको मैं रूपक में अगर बोलना चाहूंगा तो गागर में सागर की तरह सारी चीजों को इन्होंने समाहित किया है।
चैप्टर चार गदर आंदोलन के बारे में लिखा गया है और गदर आंदोलन आइसोलेटेड नहीं था, इसकी सारी शाखाओं को इन्होंने बहुत अच्छे तरीके विस्तृत रूप से वर्णित कर कर गदर आंदोलन उत्कृष्ट राष्ट्रभक्ति से निपजा हुआ एक सामूहिक प्रयास था। इसको सिद्ध करने का काम इन्होंने अध्याय चार के अंदर किया है। पांचवा अध्याय काला पानी पर लिखा है, जो भारत के आजादी के इतिहास का तीर्थस्थान है। अंडमान की सेल्यूलर जेल और वहां की दी गई मानवीय यातनाएं देखकर मैं कई बार देख सोचता हूं कि पश्चिम के देश कैसे ह्यूमन राइट की बात कर सकते हैं और किनको सिखा रहे हो। जो कोई भी हमें भाषण देता आता है उसको एक बार सेल्यूलर जेल की मुलाकात करा देनी चाहिए। अनेक प्रकार के देश के अनेक हिस्सों से पकड़े गए स्वतंत्र सेनानी क्रांतिवीरों को एक ही जगह पे रखा गया और अगर सेल्यूलर जेल के अंदर जो क्रांतिवीरों की सूची है उसको भी आप देखोगे तो मालूम पड़ जाएगा आइसोलेटेड प्रयास नहीं था। पूरे देश का नक्शा वहीं पर बन जाता है। वो जेल में आज भी एक महिला कर्मी है, उसने हर जेल से आए आए हुए आजादी के लड़ाकों का नाम लिया, प्रदेश दिया और उसको जोड़कर पूरे भारत का नक्शा बनाया। एक भी प्रदेश बाकी नहीं। भारत के हर प्रदेश से कोई न कोई कभी न कभी सेल्यूलर जेल के अंदर गया है। सेल्यूलर जेल में वो ही जाते थे जिनको मारने से ज्यादा नुकसान होता था, कोई उसको जिंदा रखने के लिए नहीं भेजते थे और जिंदा रखने का कोई मतलब ही नहीं रहता था, ऐसा जीवन वहां देते थे। तो इतना बड़ा प्रयास करने वाले व्यक्ति हर प्रदेश से आए, वो ही बताता है कि सशस्त्र क्रांति आइसोलेटेड एफर्ट्स नहीं था, व्यक्ति का व्यक्तिगत पराक्रम नहीं था, एक सोची समझा आंदोलन था जो देश को आजाद करने का बहुत अच्छा प्रयास था। छठे अध्याय में हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन के बारे में लिखा है।
अंतिम दो चैप्टर चटगांव शस्त्रागार के छापे और नेताजी की लड़ाई के बारे में लिखे हैं। मैं अभी भी कहता हूं, पढ़ते वक्त आप ध्यान रखना, हर एक चैप्टर दूसरे चैप्टर के साथ जुड़ने का सूत्र इसके अंदर रखा हुआ है। रखना तो क्या है, है ही, परंतु इसका वर्णन किया गया है। और आठों चैप्टर को अगर आप एक ही चैप्टर मानकर पढ़ते हो तभी आपको मालूम पड़ेगा कि सशस्त्र क्रांति की अवधारणा क्या थी और सशस्त्र क्रांति करने वाले स्वभावगत हिंसा के पथ के अनुयायी नहीं थे। सशस्त्र क्रांति करने वालों के लिए हिंसा देश को आजादी दिलाने का जरिया थी, वो भी उत्कृष्ट मानवीय मूल्यों का अनुसरण करने वाले लोग। परंतु ये चित्रण जो कर दिया गया, वो चित्रण से हमारे इतिहास को और वो वीर क्रांतिवीरों को बहुत बड़ा अन्याय हुआ। मित्रों, मैं अब स्पष्टता से मानता हूं कि इस देश को आजादी दिलाने में साहित्यकारों का भी बड़ा योगदान है, देश के किसानों का भी अनेक किसान आंदोलनों के जरिए अंग्रेज हुकूमत को हिलाने का उन्होंने काम किया, जनजागृति की, इसका भी बड़ा योगदान है। देश के हर कोने में फैले हुए हमारे जनजातीय समाज, आदिवासियों ने, ट्राइबल्स ने अपनी परंपरा को हम प्रदूषित नहीं होने देंगे, इसलिए अनेक जगह पे अंग्रेजों के खिलाफ शस्त्र उठाए, लड़े, मरे। सन सत्तावन के पहले भी सबसे पहली लड़ाई अगर कोई लड़ा था तो आदिवासी ही लड़े थे। बहुत लेट कांग्रेस पार्टी ने एक अहिंसक आंदोलन भी शुरू किया, जिसमें पूर्ण स्वराज बहुत देरी से आया है, मैं बताता हूं उसके बारे में बाद में। और सशस्त्र क्रांतिकारियों ने भी दुनिया भर की अनेक घटनाओं से प्रेरणा लेकर एक भगीरथ प्रयास किया था। हो सकता है कई घटनाओं का आप एनालिसिस करोगे तो आंदोलन असंगठित दिखेगा, परंतु वो देशभक्ति से प्रेरित था और सभी का लक्ष्य एक ही था, देश को आजाद कराना, अंग्रेजों को देश से निकालना।
और आप इस पुस्तक को ध्यान से पढ़ोगे तो आपको मालूम पड़ेगा 1923 में ही सचिंद्रनाथ सान्याल ने भारत को रिपब्लिक बनाने का लक्ष्य रखा था। मैं इसलिए कह रहा हूं कि जिन्होंने हाथ में हथियार उठाए थे वो स्वभावगत हिंसक नहीं थे, परंतु अंग्रेज के हाथ में बंदूक थी, इसलिए इसके सामने लड़ना ये हिंसा आदेश को आजादी दिलाने का एक जरिया बनाया। कांग्रेस ने 1930 में पूर्ण स्वराज की मांग रखी और हिंदुस्तान रिपब्लिक आर्मी एचआरए ने न केवल पूर्ण स्वतंत्रता का लक्ष्य रखा, परंतु सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार की भी वकालत उसी वक्त कर दी। मैं उनकी दूरदर्शिता का, का परिचय हो इसके लिए आपको ये बात बताता हूं। उस वक्त कांग्रेस के अधिवेशनों में मताधिकार की चर्चा तो थी ही नहीं। आजादी कितनी मात्रा में अंग्रेजों से नेगोशिएशन कर कर प्राप्त की जाए इसकी चर्चा चलती थी, परंतु उस वक्त न केवल संपूर्ण आजादी, हर वयस्क को मतदान, मताधिकार, इसकी भी चर्चा की। और 20वीं सदी में ही शुरुआत में 1909 में वीर सावरकर ने कहा था, अगर सशस्त्र शांति को, क्रांति को सफल होना है तो इसका अखिल भारतीय स्वरूप तय करना पड़ेगा। और उन्होंने अभिनव भारत की स्थापना इसी के लिए की थी। और देश आजाद होने के बाद अभिनव भारत को बंद करने वाले भी वीर सावरकर ही थे कि अब अभिनव भारत का उद्देश्य समाप्त हो गया। मैं ये इसलिए कह रहा हूं कि इसको छुटपुट प्रयास कर कर हमने ये महान प्रयास का अवमूल्यन नहीं करना चाहिए। इसको किसी व्यक्ति की व्यक्तिगत देशभक्ति कहकर, व्यक्ति की व्यक्तिगत देशभक्ति ही अपने आप में बहुत महान होती है, परंतु एक समूह, एक विचारधारा के तहत देश को आजाद कराने का प्रयास कर रहा था, उसको हमें समझना भी पड़ेगा, स्वीकारना भी पड़ेगा और प्रचारित भी करना पड़ेगा। सिर्फ समझने से कुछ नहीं होगा, उसको मन से स्वीकारना पड़ेगा कि मेरे देश को आजाद कराने के लिए ढेर सारे लोगों ने अपने जीवन का सर्वस्व बलिदान कर दिया। कई बार घर की कुकरी हो गई, कई बार परिवारजनों को जेल में डाल दिया, कई सालों तक कोई अंडमान निकोबार के काला पानी की सजा भुगतता रहा, कई लोग फांसी के फंदे पर चढ़ गए। और इस प्रयास को हम व्यक्तिगत प्रयास नहीं कह सकते, इसको विफल प्रयास भी नहीं कह सकते, क्योंकि इसी के आधार पर हर जगह पे देश में आजादी की चेतना जागृत होती गई, दृढ़ीभूत होती गई और परिणाम लक्षित दिशा में आगे बढ़ती गई। इन्होंने आजादी की चेतना को जागृत भी किया, उसको दृढ़ भी किया और चैनलाइज कर कर एक दिशा में ले जाने का काम भी इस सशस्त्र क्रांतिवीरों ने किया है। ये हमें स्वीकारना ही पड़ेगा। उनका network Germany, Singapore, Ireland, Canada, America और इंग्लैंड में भी नेटवर्क फैलाकर इन लोगों ने काम किया। अभी के प्रधानमंत्री और उस वक्त के गुजरात के मुख्यमंत्री नरेंद्र भाई जब मुख्यमंत्री बने गुजरात के, तो मोदी जी ने श्यामजी कृष्ण वर्मा की अस्थियां इतने सालों के बाद वहां से वापस लाने का काम किया, क्योंकि श्यामजी अपने विल में कहकर गए थे कि मेरी अस्थियों को एक बैंक के लॉकर में रखना, जब मेरा देश आजाद हो तभी मेरी अस्थियों को मेरे देश में लिया जाए, मैं गुलाम देश में मेरी अस्थियों को भी नहीं जाने दूंगा। क्या उत्कृष्ट राष्ट्रभक्ति। और इस प्रयास को कोई कैसे छुटपुट प्रयास कह सकता है? इस श्यामजी कृष्ण वर्मा तैत्तिरीय उपनिषद का सबसे देश में उस वक्त उस जमाने में सबसे विद्वान व्यक्ति था, संस्कृत के स्कॉलर थे। तैत्तिरीय उपनिषद पर उन्होंने लिखे हुए टीकाओं को मैंने पढ़ा है, इनकी विवेचनाओं को पढ़ा है। इतना विद्वान व्यक्ति सब कुछ छोड़कर, देश छोड़कर वहां क्रांतिवीरों का प्रेरणा स्रोत बना। एक के बाद एक देश बदलते गए। सरदार सिंह राणा हो, मैडम कामा हो, श्यामजी कृष्ण वर्मा हो, ये सबने आजादी के स्वप्न को शेप देने का काम किया, इसको फैलाने का काम किया और सावरकर जैसे लोगों ने जमीन पर लड़ाई लड़ने का काम किया। ये प्रयास ना सोच के बगैर का था, ना असंगठित था, ना असफल था। ये प्रयास एक सोची समझी विचारधारा के आधार पर किया गया प्रयास था।
ये प्रयास संगठित प्रयास था और इस प्रयास ने सफलता जो मिली इसमें बहुत बड़ा योगदान दिया है, इसको कोई नकार नहीं सकता। आजादी के आंदोलन की दोनों धाराओं को कुछ लोगों ने उस जमाने में एक्सट्रीमिस्ट बनाम मॉडरेट्स ये व्याख्या कर दिया और अरविंद घोष ने उनको नेशनलिस्ट बनाम लॉयलिस्ट कर। अहिंसक आंदोलन का भी योगदान है, इसको हम नकार नहीं सकते, परंतु इसका महिमा मंडन करने के लिए हजारों हजारों लोगों की तपस्या, जीवन के बलिदान और कुटुंब के कुटुंब फना हो गए, इसको कैसे नकार सकते हैं? और उसको नकार कर देश का इतिहास नहीं बन सकता है। हमने कभी न कभी सोचना ही पड़ेगा, हमने समझना पड़ेगा कि आजादी अनु-, अनुदान में नहीं मिली है, लाखों लाखों लोगों ने बलिदान दिए हैं, रक्त बहा है, पीढ़ियां तबाह हो गई है, तब आजादी मिली। माइनस फोर्टी फाइव डिग्री टेम्परेचर में कलकत्ते से निकलकर वाया अफगानिस्तान, रसिया होकर कोई बर्लिन पहुंचता है, वो व्यक्ति की देशभक्ति को आप कैसे नकार सकते हो? मगर आज जब नेताजी का पुतला कर्तव्य पथ पर लगता है तो मन को बड़ी संतोष और शांति मिलती है, बड़ा संतोष होता है। चलो देर से ही सही, एक अच्छी शुरुआत। नेताजी किसी की स्पर्धा में नहीं है और स्पर्धा के भाव से नेताजी के कान-, कामों का और महान प्रयास का अवमूल्यन कैसे कर सकते हो आप? नेताजी तो वो तेज पुंज है जो पीढ़ियों तक हजारों हजारों युवा को देशभक्त बनने की प्रेरणा देगा और देश के लिए जान देने की प्रेरणा। आईएनए का पूरा प्रयास मैं बहुत स्पष्ट रूप से मानता हूं, मैं भी इतिहास का विद्यार्थी हूं, स्पष्ट रूप से मानता हूं कि इसको जितना सम्मान और स्थान देश के इतिहास में मिलना चाहिए था वो नहीं मिला। जैसे मैंने पहले कहा, आज देश का युवा अपनी रुझान को बदला है।
देश की मान्यताएं भी बदल रही है। इन क्रांतिकारियों का प्रेरणा स्रोत, प्रेरणा स्थान कौन, कहां से आता है? निश्चित रूप से ही शिवाजी महाराज, महाराणा प्रताप, लसित बुरफुगन, बरफुगन, गुरु गोविंद सिंह जी, वीर दुर्गादास राठौड़ वहीं से आता है। और आज देश का युवा इस दिशा में सोचता भी है, इसको स्वीकारता भी है। ये सारे क्रांतिकारियों ने मैजिनी और गेरीबाल्डी से तो, क्योंकि उस जमाने में थे तो सीखा ही सीखा, प्रेरणा ली, इसमें कोई आपत्ति नहीं। देशभक्ति की प्रेरणा दुनिया के किसी भी कोने से मिलती है तो लेनी चाहिए और इसको सैल्यूट करना चाहिए। परंतु इसके साथ साथ हमारे यहां भी एक बहुत बड़ा इतिहास पड़ा है, देश के लिए सालों सालों तक के संघर्ष करने वाले लोगों का इतिहास पड़ा है। वो ही हमारे क्रांतिवीरों के प्रेरणा स्रोत थे। भगत सिंह को जिन्होंने ध्यान से जो कुछ भी लिखा है, उन्होंने जो कुछ भी उपलब्ध है पढ़ा होगा, तो सावरकर की सन सत्तावन की स्वतंत्रता संग्राम की पूरा प्रस्तावना उनके स्टेटमेंट का हिस्सा है। ऐसे ही एक्सीडेंटली नहीं होता है। वो उस वक्त वो प्रतिबंधित पुस्तक थी, मगर उस पुस्तक से प्रेरणा लेने का मतलब है प्रतिबंधित पुस्तक को ढूंढा गया, पढ़ा गया और उसको अपनी प्रेरणा का स्रोत। ये वो बहुत बड़ी बात है। और जब भगत सिंह जी को फांसी लगाई गई, तब सावरकर ने मराठी में फटका कर कर एक प्रकार का काव्य होता है, इसमें लिखा था, हा भगत सिंह हाय हा, तुम हमारे लिए ही फांसी जा रहे हो, राष्ट्र रण में झुकते ही घिर रहे हो। अंडमान निकोबार की जेल में बैठा हुआ व्यक्ति ये रिएक्शन दिया। मित्रों, ये मैं इसलिए कहना चाहता हूं कि पूरा समय अंडमान निकोबार की जेल में निकालने के बाद बाहर हुए हुए सावरकर अगर ये लिखते हैं तो हमें होना चाहिए कि ये सब कोऑर्डिनेटेड एफर्ट से, एक ही विचार से पनपे हुए एफर्ट्स, और ये नैरेटिव को कुछ लोगों ने कुछ समय के लिए दबा कर रखा है, मगर मैं इन लोगों को कहना चाहता हूं, इतिहास बड़ा क्रूर होता है।
इतिहास को कोई तोड़ भी नहीं सकता, मरोड़ भी नहीं सकता। इतिहास घनघोर अंधेरी रात्रि में बिजली की भांति चमकता है, भले सैकड़ों वर्ष के बाद हजारों सूर्य जितना दैदीप्यमान होकर बाहर आता ही है और उसको स्वीकार करना ही पड़ता है। हमारे देश के स्वतंत्रता संग्राम के इस इतिहास को कोई दबा नहीं सकता, कोई लुप्त नहीं कर सकता, कोई छिपा नहीं सकता। और समय समय पर इसको आगे बढ़ाने वाले लोग भी आए हैं और आगे भी आएंगे। हमारे क्रांतिकारियों के प्रेरणा का मुख्य केंद्र श्री अरविंद का भवानी मंदिर ही होता है, इंडिया हाउस होता है, गदर पार्टी का सोहन सिंह और लाला हरदयाल का मुख्यालय होता है और आईएनए के हर जवान के मन में हमारी क्रांति का प्रेरणा स्रोत होता है। मित्रों, अनेक लोगों ने अनेक प्रकार से देश को आजाद करने का काम किया। किसान नेता मदारी पासी, सहदेव, हरदोई और बहराइच सीतापुर में एक आंदोलन जो चढ़ा, इसको गति दी। अल्लूरी सीतारामन राजू, अब तो बहुत एक फिल्म ने उनको प्रसिद्धि दी है। और धरती आबा भगवान बिरसा मुंडा, जिन्होंने को अंग्रेजों ने फांसी दे दी, उस व्यक्ति ने भी अंग्रेजों के खिलाफ लड़ने का काम किया है। इस पुस्तक ने बहुत सारे ऐसे व्यक्तित्वों को भी परिचय करा है। उल्लासकर दत्त, मेवा सिंह लोपोके, Shri V S V V S Iyer, Jatindra Nath Mukherjee, ढेर सारे व्यक्तित्व का भी परिचय करा है। ये विचार, ये सनातन विचार है। हमारे यहाँ व्यक्ति, राष्ट्र और संस्कृति कभी अलग नहीं रहे हैं, तीनों एक ही है। ये हमारा मूल विचार है। इस मूल विचार के आधार पर ही सशस्त्र क्रांति का नींव बना था और इसके आधार पर ही इसका परिचय कराने के पुस्तक लिखा गया है।